आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पापड़ से बनने वाला एक बहुत ही टेस्टी नाश्ता, जिसे आप फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं और खाने में ये सुपर टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो आलू लिए हैं, जिन्हें उबाल कर छील कर मैश करके लिया है। और इसमें हम डाल रहे हैं दो चम्मच बारीक कटे हुए टमाटर, दो चम्मच ही इसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ प्याज। और यहाँ इसमें जा रही है अदरक, आधा चम्मच अदरक डाली है, अदरक को मैंने घिस के डाला है। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी हैं और ये हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक चौथाई चम्मच इसमें हींग डाल दें और आधा चम्मच डाल दें लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच डाल दें आमचूर पाउडर। ये जा रहा है इसमें नमक आधा चम्मच। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से मसाले को आपको मिक्स कर लेना है इस तरह। ये देखिए हमारा आलू का मसाला हो चुका है तैयार। तो अब ये जो आलू का मसाला है इसे अलग रख देते हैं और अब जो आपको नाश्ता बनाने के लिए सबसे ख़ास चीज़ चाहिए वो है पापड़। तो मैंने यहाँ पर ये मूंग दाल के पापड़ लिए हैं, आप कोई से भी इस तरीके के पापड़ ले सकते हैं। अब ये मैंने एक बाउल में दो चम्मच डाल दिया है मैदा और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसकी स्लरी बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ा सा गाढ़ा रखेंगे इसे, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें गुठलियाँ ना रहें, इस बात का ध्यान रखें। तो यहाँ पर ये जो मैदा की स्लरी है ना, एक ग्लू का काम करेगी। तो यहाँ अभी ये थोड़ा गाढ़ा लग रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दिया और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। यह तैयार है, इसे अलग रख दें। अब यहाँ एक बड़े बोल में मैंने थोड़ा सा पानी लिया है और इसमें ये जो पापड़ है ना, इन्हें एक एक करके डिप करेंगे।
पापड़ को इस तरीके से दोनों तरफ से अच्छे से पानी में डिप कर लें। कुछ सेकंड के लिए पानी में छोड़ दें और फिर इसे निकाल लें।
और अब आपको क्या करना है, इसे पानी से निकालने के बाद कपड़े से इसे थोड़ा सा पोंछ लेना है। इस तरह इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा पानी है ना, उसे पोंछ लें। दोनों तरफ से ऐसे इस पापड़ को पोंछ लें और इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके ऊपर लगाएंगे स्लरी। जो हमने मैदा की स्लरी तैयार की है ना, वो साइड से ऐसे लगा देंगे, क्योंकि ये जो पापड़ है इसे हमें फोल्ड करना है तो ये स्लरी इसे चिपकाने का काम करेगी। तो हमने साइड से थोड़ा थोड़ा सा ये मैदा लगा दिया और अब यहाँ पर हमने इस पर रख दी आलू की स्टफिंग जो हमने बनाकर तैयार की है। और इस तरह एक साइड स्टफिंग रखेंगे और इसे ऐसे फोल्ड करेंगे, पहले अंदर की तरफ इस तरफ से और फिर दोनों साइड की तरफ से।
जहाँ आपको ज़रूरत लगे इसे चिपकाने के लिए वहाँ आप ये मैदा का घोल लगा दें। तो ये देखिए हमने दोनों साइड से भी इसे ऐसे फोल्ड कर दिया और बस इसे हम ऐसे फोल्ड करते जाएंगे। पापड़ भीगने के बाद सॉफ्ट हो जाता है तो आराम से फोल्ड हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है।
तो बस आपको इसे ऐसे फोल्ड करते जाना है, मैदा की वजह से ही अच्छे से चिपक जाएगा। तो ये देखिए हमारी पापड़ पेटीज़ है तैयार। तो बस इसी तरीके से सारे पीसेस बनाकर तैयार कर लें। अब यहाँ ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल मीडियम हॉट है, गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और ये पापड़ पेटीज़ इसमें डाल दी है। एक तरफ से एक डेढ़ मिनट तक सिकने दें, उसके बाद आप इसे पलट दें और इस तरह इसके ऊपर ऑयल डालते जाएं ताकि इसे दोनों तरफ से हीट मिलेगी ना, तो ये बहुत अच्छे से सिक कर तैयार हो जाएगी। इसे सिकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि ऊपर पापड़ है जो बहुत ही जल्दी सिक जाता है। तो अलट पलट कर इसे आपको सेक लेना है। कलर देखिए आप देख सकते हैं लाइट गोल्डन ब्राउन सा होने लगा है। बहुत ज़्यादा डार्क इसे नहीं करना है वरना ये कड़वा सा लगेगा, जल जाएगा ना पापड़ तो कड़वा सा लगेगा। ये देखिए अच्छी तरह सिक चुका है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसी तरीके से सारी पेटीज़ आपको बनाकर कर लेनी है तैयार। तो ये देखिए हमारी पापड़ पेटीज़ हो चुकी हैं तैयार। तो जब भी आपको फटाफट से कुछ टेस्टी अच्छा बनाना हो तो आप ये पापड़ पेटीज़ बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको बेहद पसंद आने वाली हैं। अब मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए बाहर से बहुत ही क्रिस्पी होती हैं क्योंकि पापड़ है और अंदर से हल्की सी ये सॉफ्ट होती हैं, तो खाने में ये बहुत ही मज़ेदार लगती हैं। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता ही है। इन्हें आप सॉस चटनी किसी के भी साथ खा सकते हैं। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।